नमस्कर दोस्तों स्वागत है इस वक्त की बड़ी और महत्मून खबरों में दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप भी कहीं सहर में फशे हुएं तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुस खबरी है दोस्तों आपको बता दें कि आज से पहले सिर्फ 20 ट्रेने ही चलाई जा रही थी लेकिन दोस्तों आपको बताने कि सरकार ने अभी अभी बहुत बड़ा एलान किया है कि जितने भी परवासी मदूर बाहर में फशे हुएं वो अब घर पे जाना चाहते हैं तो उनके लिए अब ट्रेनों की जो संख्या है बढ़ाई जाईगी जी हैं दोस्तों आपको बता दें कि अभी तक सिर्फ 20 ट्रेने ही चलाई जा रही थी अब आपको बताने कि 50 ट्रेने चलने वाली है तो इसको लेकर सरकार ने अभी अभी ऐलान किया है कि इंट्रेनों की संख्या को बढ़ाये जाएगा यानि कि जितने भी लोग अभी जा रहे थे उससे ड्रबल ट्रिपल अब घर पे जाएंगे और कोई भी दिक्कत और परिशानी की जरूरत नहीं होगी तो चलिए दोस्तों आपको बता देते हैं कि ये ट्रेने कहां से चलाई गई है और कितने लोग इसमें अभी तक यातरा कर चुके हैं दोस्तों आपको बताने कि रेलबे ने सनी बार को आठ राज्यों से लगभग 20 हजार परवासी मजदूरों को उत्तर परदेश, जर्खंड, बिहार में उनके घर तक पहुंचाने के लिए 20 ट्रेने चलाई थी एक बरिष्ट अधिकरी ने यह जनकारी दी कि उन्होंने कहा कि इन आठ राज्यों कमिलनाडू, आंधर परदेश, करनाटक, तेलंगना, केरल, राजस्थान, महारास्ट और गुजरात के अनुलोद पर ट्रेने चलाने की योजना बनाई गई थी रेलवे बल यानि की आर्पियेफ के महा नहीं दे सक और उनकुमान ने कहा कि हमने आज के लिए 50 ट्रेने की योजना बनाई है और वे 5 दक्षिन राज्यों और महारास्थ गुजरात राजस्थान से जरखंड उतर परदेश और बिहार के लिए चलेंगी दोस्तो आपको बताने की अभी तक आप सहर में फसे हुएं तो आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है और दोस्तो आपको बताने की सोनिया गाधी ने भी एक बहुत बड़ा ऐलान किया है जहां पर बताई जा रहे है कि जितने भी मज़ूर उस ट्रेन में दोस्तो इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक और सियर जरूर करें